अगर आप ट्रेन से सफर करते हैं और आपकी ये ट्रेन जर्णी ओवरनाइट की होती है तो फिर ये खबर आप ही के लिए है अगर आप रेल यात्रा की सोच रही है तो घर से अपना मुबाइल, लैपटॉप या फिर दूसरे इलेक्ट्रोनिक गैजट्स को 100 फीसिदी चार्ज करके ही निकल लिएगा अगर आप ये सोच कर निश्चिन्थ हैं कि ट्रेन में चार्ज कर लेंगे तो आपके साथ धोका हो सकता है अगर आप ये सोच रही हैं कि हम ट्रेन के खराब चार्जिंग पोर्ट की बात कर रही हैं तो नहीं ऐसा नहीं है क्योंकि ट्रेन के सारे चार्जिंग पॉइंट्स तो खराब होते नहीं, कुछ ठीक भी होते है अब आते हैं असल मुद्दे पर कि मुबाईल लैप्टॉप को घर से 100 फीसिदी चार्ज करके क्यों निकलना है असल में भारतिय रेलवे एक नया नियम लाने पर विचार कर रही है इस नियम के मुताबिक ट्रेन में रात 11 बजे से सुभा 5 बजे तक चार्जिंग की मनाही होगी अब आप सोच रही होंगे कि मनाही से क्या होगा हम कौन सा सारे नियम फॉलो कर रही हैं जो इस नियम का पालन करेंगे भारतिय रेलवे को भी ये बात पता है कि कोई भी यात्री इस उट पटांग नियम का पालन नहीं करेगा इसलिए तो रात 11 से सुभा 5 बजे तक ट्रेन में चार्जिंग इलेक्रिसिटी सप्लाई बंद रहीगी रेलवे के एक सीनियर अधिकारी ने नियूज एजिंसी को बताया कि वेस्टन रेलवे ने 16 मार्च से निया नियम लागू कर दिया है अब सबसे बड़ा सवाल जो आपके दिमाग में कौन रहा होगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि ये नियम लानी के ज़रुवत पड़ गई रेलवे ने जो तर्क दिया है उसके मुताबिक ये फैसला यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रख कर लिया गया है और ट्रेन में आगजनी रोकनी की ये मुख्य बज़े है हाल ही में दिली देरा दून शताबदी में आग लग गई थी ये आग एक कोच से शुरू हुई और देखते ही देखते साथ कोचिस तक फैल गई थी इसी के बाद रेलवे ने ये तै किया है कि रात 11 बजे से सुभा 5 बजे के बीच ट्रेन के चार्जिंग पॉइंट्स में बिजली आपूर्ती बंद रहेगी जिससे यात्री चाहकर भी अपना मोबाइल चार्ज नहीं कर पाएंगे रेलवे के इस फैसले के खिलाफ भी तरह तरह की बाते हो रही है लोगों का कहना है कि अन्होनी की आशंका से फैसिलिटी बंद कर देना ठीक नहीं है लोगों का ये भी कहना है कि अगर ट्रेन कोच में लाइट, फैन और एसी का कनेक्शन रहेगा तो चार्जिंग इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बंद करने से खत्रा कैसे टल जाएगा रेलवे के इस फैसले पर आपका क्या कहना है कमेंच करके जबूर बताएं